Hlw friends, आज हम बात करेंगे class 12 physics का मोस्ट important topic, ठीक है, जो कि यार एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, ट्रांसफार्मर। ठीक है, ट्रांसफार्मर क्या होता है, ट्रांसफार्मर की कार्यविधि, संरचना, ठीक है, देख सकते हो इसकी पूरी थ्योरी, उच्चाई ट्रांसफार्मर, अपचयी ट्रांसफार्मर, ठीक है, सब कुछ इस वीडियो पे देखेंगे। तो यार देखो, वीडियो देखने आओ तो प्लीज़ शुरू से लेकर आखिरी तक देखना, ठीक है। समझाने की गारंटी का बीच से छोड़ के चले जाओगे तो आधी बात समझ में आएगी, आधी नहीं समझ में आएगी, ठीक है। तो बस आपको करना है क्या, वीडियो को आखिरी तक देखना, गारंटी के साथ आप इस पे पाँच नंबर पूरे पूरे ला पाओगे एग्जाम में, ठीक है। तो एग्जाम में भी हर साल पूछा जाता है और इंपॉर्टेंट। तो चलो शुरू करते हैं, ट्रांसफार्मर क्या होता है, ठीक है। तो आखिरी तक जरूर देखना। तो देखो ये इसका चित्र है। तो सबसे पहले ट्रांसफार्मर के बारे में थोड़ी सी थ्योरी बताते हैं कि ट्रांसफार्मर होता क्या है, ठीक है, ये क्या है, इसका क्या कार्य, थोड़ा समझ लो, फिर इसके चित्र की बात करते हैं, ठीक है। तो देखो देखते हैं। तो देखो ट्रांसफार्मर, ठीक है, कह रहा है अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित यह एक ऐसी युक्ति है जिससे प्रत्यावर्ती धारा के विभव को कम अथवा अधिक किया जाता है और ट्रांसफार्मर केवल प्रत्यावर्ती धारा या विभव को ही परिवर्तित करने के काम आते हैं, डिश धारा या विभव को परिवर्तित करने में नहीं, ठीक है। ट्रांसफार्मर क्या होते हैं, या अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। कभी-कभी अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाए कि ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर आधारित है, तो आप क्या कहोगे, अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर, ठीक है। ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर आधारित है, अन्योन्य प्रेरण। तो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित यह एक ऐसी युक्ति है जिससे आप प्रत्यावर्ती धारा मतलब अल्टरनेटिंग करंट के विभव, विभव को आप क्या कर सकते हो, कम या अधिक कर सकते हो। मतलब अगर आप क्या करना चाहो, ट्रांसफार्मर की सहायता से आप क्या कर सकते हो, प्रत्यावर्ती धारा का जो विभव है उसे आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। किसकी सहायता से, ट्रांसफार्मर की सहायता से। तो वही चीज़ है कि अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित यह एक ऐसी युक्ति है जिससे प्रत्यावर्ती धारा के विभव को कम अथवा अधिक किया जाता है और ट्रांसफार्मर केवल प्रत्यावर्ती धारा विभव के ऊपर को ही परिवर्तित करता है, ठीक है, दिश धारा विभव को नहीं। मतलब ट्रांसफार्मर जो है ये केवल प्रत्यावर्ती धारा के ही विभव को परिवर्तित करता है और दिश धारा के विभव को परिवर्तित नहीं करता, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर समझ में आया क्या होता है, अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित होता है और इससे क्या कर सकते हो आप, प्रत्यावर्ती धारा के विभव को कम कर सकते हो या ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। अब नीचे कहा गया आपसे यह दो प्रकार के होते हैं। जो ट्रांसफार्मर है ये दो प्रकार के होते हैं। पहला है उच्चाई ट्रांसफार्मर, स्टेप अप ट्रांसफार्मर, दूसरा है अपचयी ट्रांसफार्मर, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। ठीक है, तो दो प्रकार होते हैं, step up transformer, step down transformer. तो अभी इन दोनों के टाइप भी बता, मतलब इनके इनके बारे में बताएंगे कि उच्चाई ट्रांसफार्मर क्या होता है, अपचयी ट्रांसफार्मर क्या होता है, ठीक है। तो ये समझ गए ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं, अभी इनके बारे में बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखो चित्र, तो देखो इस चित्र पे क्या होता है, देखो यहाँ पे हमने ये पटलित लौह क्रोड ले रखी है, नर्म लोहे की क्रोड है यहाँ पे, ठीक है। और देखो यहाँ पे प्राथमिक कुंडली ऊपर लगी, नीचे है द्वितीय कुंडली, ठीक है। द्वितीय कुंडली जो होती है ज़्यादा फेरों वाली होती है, ठीक है। ये ऊंचाई ट्रांसफार्मर है, अभी अपचाई ट्रांसफार्मर भी बता देंगे। अभी ये समझो कि ये ट्रांसफार्मर है, ठीक है। इस पर अधिक फेरे वाली कुंडली होती है जो कि द्वितीय कुंडली कहलाती है, और कम फेरों वाली कुंडली को प्राथमिक कुंडली कहते हैं। देख सकते हो इस पर कम फेरे इस पर दर्शाए गए हैं, ठीक है, कम फेरे दर्शाए गए हैं और इस पर अधिक फेरे दर्शाए गए हैं, ठीक है। तो आप इसकी रचना पढ़ते जाते हैं और एक एक पॉइंट को समझते जाते हैं, ठीक है। चित्र भी समझते जाएंगे और रचना भी पढ़ते जाएंगे, ठीक है। एक एक लाइन पढ़ते हैं। देखो इसमें कच्चे लोहे की आयताकार गोलाकार मुड़ी हुई पत्तियां एक पटलित क्रोड के रूप में होती हैं। क्या कहा गया, इसमें कच्चे लोहे की आयताकार, ठीक है, देखो कहा गया इसमें कच्चे लोहे की आयताकार गोलाकार मुड़ी हुई पत्तियां एक पटलित क्रोड अर्थात लेमिनेटेड कोर के रूप में होते हैं, ठीक है। ये जो हमने पटलित क्रोड रखी है इसी के बारे में कह रहा है ये, ठीक है। ये किस टाइप की है, ये आपकी, ये आपकी कच्चे लोहे की है, आयताकार गोलाकार मुड़ी हुई पत्तियां एक पटलित क्रोड के रूप में होते हैं। फिर कहा गया ये पत्तियां एक दूसरे के ऊपर, फिर क्या किया गया, देखो कहा गया ये पत्तियां एक दूसरे के ऊपर वर्निश से जोड़ दी जाती हैं जिससे कि ये एक दूसरे से पृथक्कत रहें और फलतः क्रोड में कम भंवर धारा उत्पन्न होती है। देखो क्या किया जाता है, ये जो पत्तियां हैं, ये जो पटलित लौह क्रोड बनाई गई इसकी जो पत्तियां, ये पत्तियां दिख रही हैं ना, ये देख सकते हो, ठीक है। ये जो पत्तियां हैं इस पर कई पत्तियां लगी हुई हैं, ठीक है। ये जो पत्तियां हैं आपकी, इसको क्या किया जाता है, देखो कहा गया सबसे पहले आपसे कहा हमने कि इसमें कच्चे लोहे की आयताकार गोलाकार मुड़ी हुई पत्तियाँ एक पटलित क्रोड अर्थात लेमिनेटेड कोर के रूप में होते हैं। ये पत्तियां एक दूसरे के ऊपर वर्निश से जोड़ दी जाती हैं जिससे कि एक दूसरे को पृथक से पृथक रहें और फलतः क्रोड में कम भंवर धाराएं उत्पन्न होती है। देखो ये जो पटलित लौह क्रोड है ये आपकी इस टाइप से है, देखो एक है, फिर उसके ऊपर एक है, फिर इसके ऊपर एक है, ठीक है, फिर उसके ऊपर एक है, फिर उसके ऊपर एक है, इस टाइप से, ठीक है। तो उसकी कई पत्तियां हैं। देखो कहा गया ना गोलाकार मुड़ी हुई पत्तियां एक पटलित क्रोड के रूप में होती हैं और ये पत्तियां एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर रखी गई हैं। देखो ये जैसा बना रहे हैं ना, एक दूसरे के ऊपर रखी हैं ये पत्तियां। ये पत्तियां एक दूसरे के ऊपर वर्निश से जोड़ देते हैं हम लोग जिससे कि एक दूसरे से पृथक्कत मतलब अलग ना हो, ठीक है। एक दूसरे से जोड़ देते हैं कि इस एक दूसरे से अलग ना हो पाए, ठीक है। फलता क्रोड में कम भंवर धाराएं उत्पन्न होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो पटलित क्रोड है इसे हमने क्या किया, कई सारी पत्तियां ली और इन्हें जोड़ दिया है, ठीक है। किससे, वर्निश से जोड़ दिया जिससे एक दूसरे से अलग ना हो। और इसके फलतः क्या होता है, इस मतलब इसको जोड़ देने से क्या होता है, इसमें कम भंवर धारा उत्पन्न होती है। अब आगे की रचना देखो, ठीक है। कहा गया कम भंवर धारा उत्पन्न होती है और क्या होता है, वैद्युत ऊर्जा का ह्रास घट जाता है। ह्रास का मतलब समझते हो कमी, मतलब वैद्युत ऊर्जा में कमी आना भी घट जाता है। पहले कहा गया जब आप कई सारी पत्तियां लोगे उसे वर्निश से जोड़ दोगे, ठीक है, तो उससे क्या होगा, भंवर धाराओं में कमी आएगी और वैद्युत ऊर्जा का ह्रास भी घट जाता है। और फिर कहा गया इस क्रोड पर तांबे के तार की दो कुंडलियां इस प्रकार लपेटी जाती हैं। देखो ध्यान समझो, इस क्रोड पर तांबे के तार की दो कुंडलियां इस प्रकार लपेटी जाती कि वे एक दूसरे से लोहे की क्रोड से पृथक कर रहे हैं। देखो ये दो कुंडलियां हमने लपेटी, तांबे के तार की पहली प्राथमिक कुंडली, दूसरी द्वितीय कुंडली, ठीक है। इसी टाइप से लिखोगे तभी नंबर पूरे मिलेंगे। देखो ये द्वितीय कुंडली है जिसपे अधिक फेरे हैं तांबे के तार की कुंडली के, और ये प्राथमिक कुंडली जिसपे कम फेरे हैं, ठीक है। अभी नीचे बताएंगे। देखो आपसे पहले कहा इस क्रोड पर तांबे के तार की दो कुंडलियां प्राथमिक और द्वितीयक इस प्रकार लपेटी जाती हैं कि वे एक दूसरे से तथा लोहे की क्रोड से पृथक कर रहे हैं। देखो थ्योरी कभी भी रटी नहीं जाती, अगर आप चित्र समझ गए, चित्र समझ गए तो आप थ्योरी समझ जाओगे। देखो सबसे पहले हमने आपसे कहा कि देखो आपको क्या करना है, कई सारी पत्तियां लेना है, ठीक है, नर्म लोहे की क्या करना है, कई सारी पत्ती लेना है, फिर उसे वर्निश से जोड़ देना है जिससे वो अलग ना हो सके, जिससे क्या होगा, कम भंवर धाराएं उत्पन्न होंगी, कम भंवर धाराएं उत्पन्न होंगी और वैद्युत ऊर्जा का ह्रास भी घट जाएगा। फिर कहा गया इस क्रोड पर तांबे के तार की दो कुंडलियाँ इस प्रकार लपेटी जाती हैं कि वे एक दूसरे से तथा लोहे की क्रोड से अलग अलग, पृथक्कत का मतलब अलग रहे। देखो प्राथमिक कुंडली ये है, ये भी अलग है, द्वितीय कुंडली ये है, ये भी अलग है, ठीक है। अब कहा गया इनमें से एक पर तांबे के मोटे तार के कम फेरे तथा दूसरी में तांबे के पतले तार के अधिक फेरे होते हैं। देखो इसमें से एक पर तांबे के ये जो पतला तार, देखो इस पर क्या होता है, एक पर तांबे के मोटे तार के कम फेरे, मोटे तार के कम फेरे और अद, और पतले तार के ज़्यादा, पतले तार के तो ज़्यादा, देखो मान लो तार इतना पतला है तो उसके तो ज़्यादा फेरे आप पटवा लोगे, लेकिन अगर तार मोटा है तो उसके क्या होंगे, कम ही फेरे आएंगे, ठीक है। तो वही चीज़ कहा गया। तो देखो सबसे पहले कहा गया दो कुंडली होती हैं, फिर कहा गया इनमें से एक पर तांबे के मोटे तार के कम फेरे तथा दूसरी में तांबे के पतले तार के अधिक फेरे होते हैं, और इनमें से एक को प्राथमिक कुंडली प्राइमरी कॉइल और दूसरी को द्वितीय कुंडली कहते हैं, ठीक है। तो ये इसकी रचना है। रचना समझ में आई, क्या कहा फिर से समझो, कोई रटना नहीं है, फिर से समझ लो। देखो इसमें कहा गया आपसे, आपको इसमें क्या करना है, तांबे के तार की, सॉरी लौह क्रोड है ना, तो लोहे की लेना होगा। तो देखो इसमें क्या करना है आपको, लोहे की क्रोड की, लोहे क्रोड बनाना है, तो इसमें आपको कई सारी पत्तियां लेकर क्या करना होगा, उसे जोड़ना होगा, किससे, वर्निश से। वर्निश से जोड़ दोगे तो फिर क्या होगा, उसमें कम भावर धाराएं उत्पन्न होंगी और क्या होगा, उससे वैद्युत ऊर्जा का ह्रास भी घट जाएगा, ठीक है। देखो थ्योरी पढ़ो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, एकदम आसानी से समझेंगे, कोई जल्दी नहीं है, बड़ा वीडियो बन जाए लेकिन समझ में आना चाहिए। कह रहा है इसमें कच्चे लोहे की आयताकार गोलाकार मुड़ी हुई पत्तियां एक पटलित क्रोड के रूप में होती हैं और ये पत्तियां एक दूसरे के ऊपर वर्निश से जोड़ देते हैं, क्योंकि कई सारी पत्तियां होती हैं एक दूसरे के ऊपर इस टाइप से वर्निश से जोड़ देते हैं, ठीक है। फिर क्या करते हैं, जिससे कि ये एक दूसरे से पृथक कर रहे हैं, मतलब अलग अलग रहे हैं, और फलता क्रोड में कम भंवर धारा उत्पन्न होती है। अब भंवर धारा कम उत्पन्न होती है, फिर आगे एक थ्योरी कहेगी और वैद्युत ऊर्जा का ह्रास, ह्रास का मतलब होता है कमी, घट जाती है। इस क्रोड पर तांबे के तार की दो कुंडलियाँ इस प्रकार लपेटी जाती हैं कि एक कि वे एक दूसरे से तथा लोहे की क्रोड से पृथक कर रहे हैं, मतलब जो प्राथमिक कुंडली और द्वितीय कुंडली है ये एक दूसरे से क्या रहे हैं, पृथक का मतलब अलग अलग रहे हैं, ठीक है। फिर देखो आगे कहा गया इनमें से एक को प्राथमिक कुंडली तथा दूसरी को द्वितीय कुंडली कहते हैं, और ये भी कहा गया कि इनमें से एक पर तांबे के मोटे तार के कम फेरे, देखो प्राथमिक पे क्या हुआ, मोटे तार के कम फेरे और पतले तार के इस पे ज़्यादा फेरे, ठीक है, लपेटे होते हैं, और इनमें से एक को प्राथमिक कुंडली दूसरे को द्वितीय कुंडली कहते हैं, ठीक है।
तो ये बात है आपकी ट्रांसफार्मर की रचना, समझ गए होंगे, ठीक है। कुछ नहीं है, केवल पट्टे लोहे की क्रोड है, उस पर तांबे के मोटे तार के कम फेरे होंगे तो उसे प्राथमिक कुंडली, और पतले तार के ज़्यादा फेरे तो उसे द्वितीय कुंडली। आप थोड़ा सा समझ लो उच्चाई और अपचाई ट्रांसफार्मर। तो देखो उच्चाई ट्रांसफार्मर में क्या होता है, मोटे तार के कम फेरे वाली कुंडली प्राथमिक कुंडली होती है और पतले तार की अधिक फेरों वाली कुंडली द्वितीयक होती है। उच्चाई में क्या होता है, मोटे तार के, ये देखो मोटा तार है ना, और इसके कम फेरे तो ये कुंडली प्राथमिक है, और पतले तार के कम, पतले तार के ज़्यादा फेरे, देखो समझो मोटा तार है, जब तार मोटा होगा, अगर जगह इतनी सी ही है तो उसमें कम फेरे आएंगे, ठीक है, और पतला होगा तो उसके ज़्यादा फेरे लपेट सकते हो आप इस टाइप से, ठीक है, तो इसमें ज़्यादा फेरे लपेट सकते हो। तो क्या हुआ, तो ये द्वितीय कुंडली हो तो उच्चाई ट्रांसफार्मर। और अपचाई में क्या होगा, अपचाई में इसका जस्ट उल्टा होगा। अपचाई में ये जो मोटे तार के कम फेरे होंगे इसे द्वितीयक कुंडली कहेंगे, और जो आपका ये होगा, देखो जो इसमें मोटे तार के कम फेरे को द्वितीयक कुंडली और पतले तार के ज़्यादा फेरों को प्राथमिक कुंडली कहेंगे। मतलब जो प्राथमिक है वो द्वितीयक हो जाएगी और जो द्वितीयक है वो प्राथमिक हो जाएगी। देखो कहा गया ना, उच्चाई ट्रांसफार्मर में मोटे तार के कम फेरे वाली कुंडली प्राथमिक कुंडली होती है और पतले तार की अधिक फेरों वाली कुंडली द्वितीयक होती है, और अपचाई ट्रांसफार्मर में इसके विपरीत होती है। मतलब जो प्राथमिक है वो द्वितीयक बन जाती है और जो द्वितीयक है वो प्राथमिक बन जाती है, ठीक है। तो ये है उच्चाई ट्रांसफार्मर और अपचाई ट्रांसफार्मर। क्या समझे, मोटे तार के कम फेरे वाली कुंडली प्राथमिक कुंडली, ये उच्चाई ट्रांसफार्मर इसलिए हमने पहले ही लिख दिया था, ये उच्चाई ट्रांसफार्मर है। देखो मोटे तार के कम फेरे वाली कुंडली को हमने प्राथमिक बताया और पतले तार के ज़्यादा फेरों वाली को द्वितीयक बताया, तो उच्चाई ट्रांसफार्मर। और अपचयी में क्या होगा, ये जो मोटा तार है इसे द्वितीयक कह देना और इसे प्राथमिक कह देना। तो ये उच्चाई और अपचयी की बात थी, रचना समझ गए ना। अब आगे देखो, रचना हो गई, आप देखते हैं इसका सिद्धांत कार्यविधि, ठीक है। तो रचना हो गई, अब इसकी कार्यविधि समझते हैं कि कैसे हमारी बिजली बनेगी, क्योंकि अब लाइट हमें देना है आपको, ठीक है। तो चलो बिजली बनाते हैं। तो देखो ट्रांसफार्मर में लगी पटलित क्रोड जब प्रत्यावर्ती जनित्र से प्राथमिक कुंडली से धारा प्रवाहित करते हैं, ध्यान समझो क्या कहा गया, ट्रांसफार्मर में जो लगी पटलित क्रोड है उस पर जब प्रत्यावर्ती जनित्र, ठीक है, प्रत्यावर्ती जनित्र इसके पहले वाले वीडियो पे आपको बताया था, जब प्रत्यावर्ती जनित्र जो होता है उससे आप प्राथमिक कुंडली में धारा प्रवाहित करते हो तो लोहे के तार पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है। देखो आप क्या करो, प्रत्यावर्ती प्रत्यावर्ती धारा जनित्र जो होता है, इसके पहले वाले वीडियो में बताया था, अगर आप जनित्र से इस प्राथमिक कुंडली को क्या प्रदान करो, धारा प्रदान करो, तो उससे क्या होगा, देखो कहा गया प्राथमिक कुंडली से धारा प्रवाहित करते हैं तो, तो लोहे के तार पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। जब हम प्राथमिक कुंडली को धारा प्रवाहित करते हैं तो लोहे के तार पर क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, और जिसके कारण चुंबकीय फ्लक्स भी उत्पन्न हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो चुंबकीय फ्लक्स रेखाएं भी उत्पन्न हो जाएंगी, और जब धारा के मान को घटाते बढ़ाते तो चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होने लगता है। अगर आप धारा आई का मान घटाते या बढ़ाते हो तो उससे क्या होगा, चुंबकीय फ्लक्स के मान में भी परिवर्तन होने लगता है, जिससे द्वितीय कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है और विद्युत वाहक बल कार्य करने लगता है, जिससे क्रोड की चुंबकीय ऊर्जा द्वितीय कुंडली में वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है।
और फिर कहा गया द्वितीय कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान दोनों कुंडलियों में फेरों की संख्या के अनुपात पर निर्भर करता है। ये इसकी कार्यविधि है। आप देखो इसकी बात को थोड़ा समझ लो। जो पतल, पटलित लौह क्रोड है, जब इसमें प्रत्यावर्ती जनित्र से धारा भेजी जाती है, प्रत्यावर्ती जनित्र से जब धारा भेजी जाती है, धारा भेजी जाती है तो उसमें क्या होता है, उसमें चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है उस लोहे पे, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न, चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न हो जाता है। और जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है तो उससे चुंबकीय फ्लक्स भी उत्पन्न हो जाता है, जैसा कि आपको बताया, ठीक है, चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है। और फिर क्या होता है, अगर आप धारा के मान में, धारा के मान को कम या ज़्यादा करते हो तो उससे चुंबकीय फ्लक्स जो है उसके मान में भी परिवर्तन होता है, चुंबकीय फ्लक्स के मान में भी परिवर्तन होता है और द्वितीय कुंडली में भी धारा प्रेरित हो जाती है, ठीक है। प्रेरित धारा का मतलब वही आपकी कौन सी धारा, उसे कहते हैं अल्टरनेटिंग करंट, ठीक, ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न हो जाती है और विद्युत वाहक बल कार्य करने लगता है, जिससे क्रोड की चुंबकीय ऊर्जा द्वितीय कुंडली में वैद्युत ऊर्जा में बदल जाती है। मतलब जो चुंबक, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, अर्थात चुंबकीय क्षेत्र जो उत्पन्न हुआ, ये चुंबकीय ऊर्जा जो होगी वो वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाएगी। पढ़ लो थ्योरी एक बार फिर से, कार्यविधि। ट्रांसफार्मर में लगी पटलित क्रोड पर जब प्रत्यावर्ती जनित्र से प्राथमिक कुंडली से धारा प्रवाहित की जाती है, ठीक है, तो क्या होता है यहाँ पर कुंडली से धारा प्रवाहित करते हैं तो लोहे के तार पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। जो लोहे का तार है इस पर चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है। और तब धारा के मान को घटाते बढ़ाते हैं, जब हम आई का मान घटाते या बढ़ाते हैं तो चुंबकीय फ्लक्स के मान में भी परिवर्तन होता है। मतलब आई का मान अब अगर ये जो करंट आ रहा है अगर इसको कम या ज़्यादा करते हो तो चुंबकीय क्षेत्र में भी परिवर्तन आएगा और चुंबकीय फ्लक्स में भी परिवर्तन आएगा, क्योंकि धारा के कारण ही तो यह उत्पन्न हुआ है। और जिससे द्वितीय कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाएगी, इस कुंडली पे प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाएगी और विद्युत वाहक बल कार्य करने लगता है, जिससे क्रोड की चुंबकीय ऊर्जा द्वितीय कुंडली में वैद्युत ऊर्जा में बदल जाएगी। ये जो पटलित क्रोड है इसमें जो आपने धारा दी तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, जिससे चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हुआ। मतलब जो चुंबकीय ऊर्जा है उसकी वो किसमें बदल जाएगी, वैद्युत ऊर्जा में, क्योंकि हमें वैद्युत प्राप्त करना है उससे करंट प्राप्त करना है। देखो जिससे क्रोड की चुंबकीय ऊर्जा द्वितीय कुंडली में वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो ये इसकी कार्यविधि है। और थोड़ा सा ये भी समझ लो कि द्वितीय कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान जो होता है वो किस पर निर्भर करता है, दोनों कुंडलियों में फेरों की संख्या के अनुपात पर निर्भर करता है, ठीक है। तो मेन कार्यविधि इतने तक है ये आपकी, ठीक है, कि कुंडली में वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो ये कार्यविधि ट्रांसफार्मर में कैसे आपका करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो देख सकते हो आपको विभव का, ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है, प्रत्यावर्ती धारा के विभव को कम या ज़्यादा करना। तो ये कार्यविधि भी समझ गए, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले लो पूरे का, ठीक है। तो ये देख सकते हो कार्यविधि हो गई, रचना, सिद्धांत। आप थोड़ा सा इसके बारे में और समझ लो। आप देखो कहा गया फैराडे की विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार, ठीक है, प्राथमिक कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्राथमिक कुंडली मतलब पी फॉर प्राइमरी, ठीक है, प्राथमिक को कहते हैं प्राइमरी, और ई क्या है, विद्युत वाहक बल। तो ईपी का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा minus N P delta phi B upon delta T, जहाँ डेल्टा फाइव बी चुंबकीय फ्लक्स है और डेल्टा टी क्या है, समय में परिवर्तन, ठीक है। तो ईपी का फॉर्मूला हो जाएगा minus N P delta phi B upon delta T, जहाँ ईपी क्या है, प्राथमिक कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल, ये जो प्राथमिक कुंडली है इसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल, और एनपी क्या है, फेरों की संख्या, किसमें, प्राथमिक कुंडली में कितने फेरे हैं, ठीक है।
और डेल्टा फाइव बी चुंबकीय फ्लक्स, डेल्टा टी समय, ठीक है। अब इसी प्रकार द्वितीयक कुंडली में विद्युत वाहक बल निकाले, ई एस मतलब सेकेंडरी, एस का मतलब सेकेंडरी अर्थात द्वितीयक, ठीक है, द्वितीयक कुंडली में। तो E S equal to minus के N S delta phi B upon delta T, जहाँ एन एस क्या है, द्वितीयक कुंडली में फेरों की संख्या, डेल्टा फाइव बी चुंबकीय फ्लक्स, डेल्टा टी समय। अब ये कि यहाँ से हम E P upon E S का मान निकालें, इन दोनों का भाग दे रहे तो E P upon E S equal to minus N P delta phi B upon delta T, इसी प्रकार माइनस के N S delta phi B upon delta T. अब यहाँ पर से delta phi B upon delta T दोनों में कट जाएगा तो क्या बचेगा, ई पी बटा ई एस, और ये माइनस माइनस भी क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ई पी बटा E S equal to, sorry E P बटा ई एस इक्वल टू आ जाएगा एन पी बटा एन एस। यहाँ से आप निकाल सकते हो, इसे अगर उल्टा कर दिया जाए तो ई एस बटा E P equal to N S बटा एन पी, ठीक है। ई एस क्या है, प्राथमिक कुंडली का विद्युत वाहक बल, ये क्या है, द्वितीय कुंडली का, सॉरी ई एस आपका द्वितीय का सेकेंडरी, सॉरी, ठीक है, S for secondary, P for primary. तो ये द्वितीय कुंडली का विद्युत वाहक बल, ये प्राथमिक कुंडली का, और ये द्वितीय कुंडली के फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली के। तो यहाँ से आप ये भी कह सकते हो कि द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या और प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या का अनुपात किसके बराबर होता है, द्वितीय कुंडली में विद्युत वाहक बल और प्राथमिक कुंडली में विद्युत वाहक बल के अनुपात के बराबर होता है, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ से इस टाइप से आप निकाल सकते हो इसका मान। इसी टाइप से आगे थोड़ा सा और देख लो। तो देखो यदि प्राथमिक परिपथ का प्रतिरोध नगण्य हो, नगण्य का मतलब आर बराबर जीरो हो, ठीक है, यदि प्राथमिक परिपथ का प्रतिरोध नगण्य हो तथा ऊर्जा का कोई क्षय ना हो, मतलब ऊर्जा में कोई भी परिवर्तन ना हो, तो प्राथमिक कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल ईपी का मान प्राथमिक परिपथ में लगाए गए विभवांतर वीपी के तुल्य होगा। ध्यान समझो, यदि प्रा, प्राथमिक परिपथ का प्रतिरोध आर बराबर जीरो हो तथा ऊर्जा में कोई क्षय अर्थात कोई परिवर्तन ना हो, तो प्राथमिक कुंडली में जो प्रेरित विद्युत वाहक बल ईपी होगा उसका मान प्राथमिक परिपथ में लगाए गए विभवांतर वीपी के तुल्य होगा। और इसके अतिरिक्त यदि द्वितीयक परिपथ खुला हो तो द्वितीयक कुंडली के सिरों के बीच विभवांतर वीएस उसमें उत्पन्न विद्युत वाहक बल ईएस के तुल्य होगा। तो यहाँ से आप लिख सकते हो, देखो जब आपका ई एस वी एस के तुल्य होगा और ई पी वी पी के, तो यहाँ से आप लिख सकते हो वी एस बटा V P equal to E S बटा E P equal to N S बटा N P equal to R, जहाँ आर को कहते हैं परिणमन अनुपात, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये पूरा होता है ट्रांसफार्मर, ठीक है, देख सकते हो, ठीक है। तो आप आसानी से पूरा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ट्रांसफार्मर का, ठीक है, कि ट्रांसफार्मर आपका क्या होता है और इसका ये जो आपके फॉर्मूले निकल के हैं, ठीक है, और सिद्धांत कार्यविधि सब कुछ देखिए, ठीक है, कार्यविधि क्या होती है, सिद्धांत। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा, तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।